Hello everyone, welcome to our channel Panacea for Competitive Examinations and I'm Shweta. So so, अभी हम पढ़ने वाले हैं करंट अफेयर जो आपके टीसीएस एग्जामिनेशंस के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेंगे। साथ ही साथ स्टेट लेवल एग्जामिनेशंस एंड जो भी एग्जामिनेशंस जहाँ पे करंट अफेयर पूछे जा सकते हैं सो वो सारे एग्जामिनेशंस के लिए आपके लिए ये करंट अफेयर काफ़ी यूजफुल रहने वाले हैं। सो, चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। एंड प्रीवियसली जो भी क्लासेस हुए हैं उनको अगर आप देखना चाहते हो तो आप टीसीएस प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। टीसीएस करंट अफेयर वाला प्लेलिस्ट आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। सो चलो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन कौन सा है। So what is a interest rate on employees provident fund okay deposit for 2021? So यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने जो है अप्रूव दिया है एक rate, interest rate so on employees provident fund, उसको शॉर्ट फॉर्म में ईपीएफ कहते हैं। सो, इस साल का 2020 एंड 2021 का प्रोविडेंट फंड इंटरेस्ट रेट कितना है एम्प्लॉयज़ का? तो आंसर आपका हो जाएगा 8.5 परसेंटेज। ओके, सो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। World vegan day is celebrated on which date? So कब मनाया जाता है वर्ल्ड वेगन डे? तो आंसर आपका हो जाएगा नवंबर फर्स्ट। ओके, नवंबर फर्स्ट को सेलिब्रेट किया जाता है वेगन डे। सो आपको वेजिटेरियन एंड यहाँ पे वेगन के बीच में जो डिफरेंस है पता है क्या? वेजिटेरियन क्या होता है, वेगन क्या होता है? सो, यहाँ पे वेजिटेरियन वो होता है जो ओनली यहाँ पे नॉनवेज नहीं खाता है। यहाँ पे देखना नॉनवेज नहीं खाता है, वेजिटेरियन है। सो, अगर बात करते हैं वेगन के बारे में, ये भी जो है नॉन वेजिटेरियन नॉनवेज नहीं खाता है। साथ ही साथ यहाँ पे क्या है ना, ये कुछ भी यहाँ पे कुछ भी इंसेक्ट हो या एनिमल हो उनको बिल्कुल भी हार्म नहीं करेंगे। यानी ये लोग मिल्क भी कंज्यूम नहीं करते हैं। सिल्क सिल्क से जो भी बनता है ना कपड़ा, उस उससे कपड़े नहीं बनवाते हैं। ओके, एंड और क्या होता है, कॉस्मेटिक्स होते हैं जो जैसे कि लिपस्टिक होती है, उसमें जो है एनिमल फैट से जो है लिपस्टिक्स को बनाया जाता है, जैसे कि फाउंडेशन भी, तो उनको भी यूज नहीं करेंगे ये, तो उनको कहते हैं vegan. So vegan day observe किया जाता है नवंबर फर्स्ट। ये याद रखना, वेजिटेरियन और वेगन के बीच में हमें डिफरेंस पता होना ज़रूरी है। सो, आप क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में बताओ कि आप नॉन वेजिटेरियन हो या वेजिटेरियन हो या वेगन हो। ओके, सो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So which state's chief minister has launched Mission Clean to curb illegal sand mining and liquor trade? So कौन सी स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने जो है लॉन्च किया है यहाँ पे एक मिशन जहाँ पे इलीगल साइन माइनिंग नहीं होगा, लिकर का ट्रेड नहीं होगा इलीगल। ओके, सो आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी पंजाब आपका सही आंसर हो जाएगा। सो चरणजीत सिंह के द्वारा, यहाँ के चीफ मिनिस्टर इनके द्वारा जो है लॉन्च किया गया है। अगर हम गवर्नर की बात करते हैं, कौन है? बनवारी लाल पुरोहित जो है गवर्नर है। ओके, एंड अगर हम साथ ही साथ एक बार लोकसभा राज्यसभा भी देख लेते हैं तो थर्टीन सीट्स है लोकसभा में, सेवन सीट्स है राज्यसभा में पंजाब। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अभी। So which country is set to start the knock every door campaign to boost vaccination? So वो कौन सी कंट्री है जो स्टार्ट करने वाली है knock every day sorry knock every door campaign vaccination को बूस्ट करने के लिए? ओके, सो हमारे कंट्री में ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक हंड्रेड करोड़ वैक्सीनेशंस हो चुके हैं, यानी हंड्रेड हंड्रेड करोड़ लोग जो है वैक्सीन ले चुके हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक। पर क्या हमारी कंट्री में हंड्रेड करोड़ ही है क्या लोग? नहीं, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अभी तक वैक्सीनेशन नहीं लिया है, तो उनको जो है वैक्सीनेशन देने के लिए, ताकि वो आगे आए वैक्सीनेशन लेने के लिए, ये जो है स्टार्ट किया गया है नॉक एवरी डोर, यानी घर घर जाएँगे और उनको जो है बोलेंगे या वैक्सीन देंगे या उनको पास वाले वैक्सीनेशन सेंटर पे आने के लिए कहेंगे वैक्सीनेशन लेने के लिए। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी इंडिया है। Okay, knock every door campaign याद रख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The sixth edition of the National Formulary of India published by which institute? So sixth edition का जो फॉर्मुलरी है ना, किसके द्वारा जो है इस इंस्टीट्यूट के द्वारा पब्लिश किया गया है? तो आंसर आपका इंडियन फार्माकोपिया कमीशन के द्वारा जो है इसको पब्लिश किया गया है। ओके, नेक्स्ट देखना। So which country has named its native long tail bat as a bird of the year? So यहाँ पे देखना, बैट हम सारे लोगों को पता है, पर इनका जो है ना, इनकी कंट्री की एक नेटिव बैट है जिसका जो टेल है लॉन्ग है और उस बर्ड को उन्होंने बर्ड ऑफ द ईयर कहा है। तो वो कौन सी कंट्री है? तो आंसर आपका हो जाएगा न्यूजीलैंड। ओके, सो न्यूजीलैंड की लॉन्ग टेल टेल्ड बैट जो है बर्ड ऑफ द ईयर है न्यूजीलैंड की, राइट। सो अगर हम न्यूजीलैंड की बात करते हैं, व्हाट इज द कैपिटल? पता है क्या आप लोगों को? वेलिंगटन है एंड करेंसी डॉलर। ओके, सो वेलिंगटन डॉलर याद रख लेना, न्यूजीलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which Indian state has topped the Public Affair Index 2021? So Public Affair Index 2021 कौन सी स्टेट ने टॉप किया है? तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? Kerala will be your right answer, right? So first place पे तो केरला रहा। सो नेक्स्ट प्लेस पे कौन था? सेकंड प्लेस पे तो तमिलनाडु थी। ओके, एंड यहाँ पे थर्ड प्लेस पे तेलंगाना। ओके, सो ये भी याद रखो, केरला, तमिलनाडु, तेलंगाना। सो आपको मैप में भी पता ही है ना, केरला, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, थोड़े ये कंफ्यूजिंग है, ओके, पर याद रख लो। मैं साउथ की हूँ तो मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं है, पर आप नॉर्थ से बिलोंग करते हो तो आपको ज़रूर कंफ्यूजन होता होगा, राइट। याद रख लेना, केरला, तमिलनाडु, तेलंगाना। मैप में भी आप ना याद रखो, क्योंकि क्वेश्चन क्या होती है ना, कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि तमिलनाडु है यहाँ पे सपोज, तो यहाँ पे पूछेंगे क्वेश्चन कि तमिलनाडु की बाउंड्री की जो स्टेट्स है कितने हैं, तो आप कितने मार्क करके आएँगे। अगर नहीं आता तो बहुत गड़बड़ हो जाता। ओके, ऐसे ही नॉट ओनली तमिलनाडु, केरला का भी पूछ सकते हैं, तेलंगाना का भी पूछ सकते हैं, कर्नाटका का भी पूछ सकते हैं, राइट। सो याद रख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Microsoft has taken over which company to become the largest company by market cap. So कौन सी कंपनी है? माइक्रोसॉफ्ट ने उनको जो है टेक ओवर किया है। ओके, सो वो हो जाएगा एप्पल, राइट। सो माइक्रोसॉफ्ट की बात करते हैं ना सबसे पहले। सो अप्रैल में, अप्रैल 4 1975, जब हम पैदा भी नहीं हुए थे, बहुत पहले इसके एस्टैब्लिशमेंट हो गया था। ओके, राइट नाउ इसकी सीईओ कौन है? सत्य नादेला। ओके, कौन है ये? इंडियन है। ओके, सत्य नादेला इंडियन है, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ है। सो माइक्रोसॉफ्ट ने टेक ओवर किया है to become the largest company, okay, in the market. तो कौन सी कंपनी को टेक ओवर किया है? एप्पल को, to become the largest company in the market. So next देखना, so which word has been chosen as the word of the year 2021 by Oxford English Dictionary? So the most important question, अगर आप एसएससी एग्जामिनेशन लिखने जा रहे हो तो इस वर्ड को याद रखनी है। सो ऑप्शन नंबर डी आपका wax is the right answer. Okay, so Oxford dictionary English dictionary ने वर्ड ऑफ द ईयर 2021 यहाँ पे वैक्स को चूज किया है। ओके, सो वैक्स का मतलब यहाँ पे क्या है, हमने 2021 में सबसे ज़्यादा बार जो वर्ड यूज़ किया था वो है वैक्सीनेशन, राइट। वैक्सीन या वैक्सीनेशन हमने बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। तो वैक्सीनेशन या वैक्सीन का शॉर्ट फॉर्म होती है वैक्स, जो सबसे ज़्यादा बार यूज़ किया गया है। सो, इसलिए जो है इसको वर्ड ऑफ द ईयर बोला गया है। सो, आप एसएससी एग्जामिनेशन लिखने जा रहे हो तो वैक्स वर्ड ज़रूर एक बार देख के जाना, क्योंकि इंग्लिश ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी ने चूज किया है तो ऑब्वियसली हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा ना, हाँ कि नहीं बताओ। हाँ, सो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अभी। So the Ganga Utsav 2021, the river festival, is which edition of the annual Ganga festival? So Ganga Utsav 2021 तो होता ही है, ओके, गंगा उत्सव एवरी ईयर हो रहा है, तो कौन सा एडिशन है, कितने साल से हम गंगा उत्सव मना रहे हैं? तो आंसर आपका फिफ्थ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखते हैं। So the G twenty summit 2021 has which edition of the annual event? So बात करते हैं कि जी ट्वेंटी जो समिट हुआ था ना रिसेंटली, कहाँ पे हुआ था? रोम में हुआ था। Okay, Rome is the capital city of Italy. So कितना नम-, कितने नंबर का समिट था ये? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सिक्सटीन्थ। नेक्स्ट देखते हैं। So who has been appointed on the board of trustees of the prestigious Smithsonian's National Museum of Art Asian? So किसको अपॉइंट किया गया है board of trustees? So answer आपका हो जाएगा option number A, Isha Ambani. Okay, जानते ही हो ना ईशा अंबानी। ओके, ईशा अंबानी की फैमिली से बिलोंग करती है। ओके, सो आज के क्वेश्चंस ये है, होप आपको पसंद आ गए होंगे। सो पसंद आ गया तो ज़रूर लाइक करो, आपके दोस्तों के साथ शेयर करना। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, so do subscribe to our channel and also click the bell icon beside that. So कल मिलते हैं इसी टाइम पे इसी सेशन के साथ। Bye bye everyone, thank you all for watching this session. Bye bye.